क्या IMAX 3D में नहीं दिखाई जाएगी प्रभास और दीपिका की कलकी 28-98 जाने क्या है सच? एक लंबे इंतजार के बाद नाग अश्विन की फिल्म कलकी 28-98 पर रिलीज होने जा रही है। कुछ ही घंटे बाद देश भर के हर सिनेमा में कलकी के शो की धूम देखने को मिलेगी। दर्शकों ने इस फिल्म को देखने के लिए एडवांस में अपने शोज बुक भी कर लिये है। कई तो इस फिल्म को IMAX 3D में देखने के लिए तैयार है। बीते दिनों फिल्म की एडवांस बुकिंग भी शुरू हो गई थी। कहा जा रहा है कि पहले दिन फिल्म 100 करोड का आंकड़ा पार कर सकती है। इस बीच मेकर्स के लिए एक परिशान करने वाली भी खबर सामने आ रही है। जिसका सीधा असर कलकी की कमाई पर पढ़ सकता है। कहा जा रहा है कि मूवी के IMAX 3D शो रद कर दिये गए है। 27 जून को देश भर के सिनेमा घरों में कलकी 28-98 AD की धूम देखने को मिलने वाली है। ऐसे में सोशल मेडिया पर ट्वीट्स वाइरल हो रहे हैं जिसमें दावा किया जा रहा है कि फिल्म के IMAX 3D शो रद कर दिये गए हैं। ऐसे में अब इन अफवाहों पर प्रतिक्रिया देते हुए सूत्रों ने इटाइम से बातचीत की है और बताया है कि ये सभी अफवाह जूटी हैं। 3D कैलिब्रेशन अलग तरह से काम करता है और इसमें समय लगता है। 3D शो के लिए बुकिंग निश्चित रूप से कुछ समय में उपलब्ध होगी।